गुड मॉर्निंग प्यारे student and welcome back to my YouTube channel Letsdiscuss. Dear student, today we are going to discuss class 10 subject Hindi और वर्कशीट नंबर 48 है जो कि 15th ऑफ दिसंबर 2021 के लिए है। तो प्यारे बच्चों, आज हम एक ऐसे पाठ का शुभारंभ करेंगे जिसका कटाक्ष का पुट मिलता है, यानी कटाक्ष होता है। कटाक्ष यानी कि व्यंग्य। व्यंग्य साहित्य की एक विद्या है जिसमें उपहास उड़ाया जाता है, मजाक और इसी क्रम में आलोचना का भी प्रभाव रहता है। लेकिन व्यंग्य को मुहावरे में व्यंग्यवान कहा जाता है, यानी व्यंग्य को ही मुहावरे में क्या कहा जाता है, व्यंग्यवान। यानी व्यंग्य सुनने में मधुर लगते हैं पर चिंतन करने पर हृदय में चुभन का एहसास होकर आता है। यानी सुनने में तो मधुर लगता है लेकिन चिंतन करेंगे तो चुभन का एहसास होता है। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि हम किस पाठ की बात कर रहे हैं। जी हाँ, लखनवी अंदाज। इसके लेखक है यशपाल जी और यशपाल हिंदी साहित्य के शीर्षक कथाकार में से एक है और वे मार्क्सवाद से प्रभावित रहे। किससे? मार्क्सवाद से। उनके उपन्यास झूठा सच को एक कालजयी रचना के रूप में जाना जाता है। ठीक है, तो उनका एक उपन्यास है झूठा सच, जो कि काफ़ी फेमस उसका जो उपन्यास है उनका, ठीक है, यशपाल जी का। तो चलिए इस पढ़ते हैं। इस पाठ में यशपाल जी ने उस पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष किया है जो वास्तविकता से बेखबर है, यानी पतनशील सामंती वर्ग यानी पैसे वाले वर्ग, ठीक है, एक, एक बनावटी जीवन शैली का आदि है। शायद कहना अतिशयोक्ति न होगा कि वर्तमान समय में भी ऐसे परिजीवी संस्कृति को देखा जा सकता है। यानी मुफस्सिल की पैसेंजर ट्रेन चलने की उतावली में हुंकार रही थी। आराम से सेकंड क्लास में जाने के लिए दाम आधे लगते हैं, तो दूर तो जाना ही नहीं था, यानी दूर तो जाना नहीं था। भीड़ से बचकर एकांत में नई कहानी के संबंध में सोच सकने, यानी जो भीड़ है ना डियर स्टूडेंट, उससे बच करके एकांत यानी जहाँ से आप नई कहानी का जो है ना सोच सकते हो, उनके बारे में सोच सकते हो और खिड़की से अधिक प्राकृतिक दृश्य को देख सकते हैं, और जिससे टिकट सेकंड क्लास का ही ले लिया। टिकट कौन सा लिया? सेकंड क्लास का ही ले लिया। गाड़ी छुट रही थी कि सेकंड क्लास के एक छोटे डिब्बे को खाली झम समझकर जड़ा दौड़ कर उसमें चढ़ गया। अनुमान के प्रतिकूल डिब्बा निर्जन नहीं था, यानी निर्जन नहीं था डिब्बा, यानी खाली नहीं था। एक बर्थ पर लखनवी की नवाबी नस्ल के एक सफ़ेद पोश सज्जन बहुत सुखी सुविधा से पालथी मारे बैठे थे, यानी एक लोग क्या थे, पालथी मारे बैठा थे और सामने दो ताजे चिकने खीरे तौलिए पर रखे थे। क्या रखे थे? खीरे तौलिए पर रखे थे। लेकिन डिब्बे में हमारे सहसा कूद जाने से सज्जन की आंखों में एकांत चिंतन में विघ्न का असंतोष आया, यानी उस डिब्बे में जैसे ही मैं गया तो वो चिंतित हो गए। जो उनके पास तौलिए में दो खीरे थे, ठीक है, वो दे तो सोचा हो, हो सकता है यह भी कहानी के लिए सूझ की चिंता में हो या खीरे जैसी अप, अपदार्थ वस्तु का शौक करते देखे जाने के संकोच में है।
अब हम इसमें देखते हैं डियर स्टूडेंट, प्यारे बच्चों, उपयुक्त गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से सही का उत्तर हमें देना है। तो देखिए इसमें जो है ना, लखनवी अंदाज के लेखक यशपाल पर प्रभाव किसका है? तो ये छायावाद का है। किसका है? छायावाद का। नहीं, छायावाद का नहीं है, ये नहीं है, नहीं ये है, नहीं ये है, नहीं ये। इसका जो आंसर है वो बी है, यानी मार्क्सवाद का, यानी ख है आपका मार्क्सवाद का है, ठीक है। झूठा सच उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो ये यशपाल जी है, ये आपका आंसर करेक्ट है। कौन सा? ग आंसर करेक्ट है। व्यंग्य में सम्मिलित होते हैं, क्या सम्मिलित होते हैं? तो व्यंग्य में डियर स्टूडेंट जो सम्मिलित होते हैं, हंसी मजाक और परिहास, यानी ये सभी सम्मिलित होते हैं। लेखक ने एक सेकंड क्लास का टिकट क्यों खरीदा? क्योंकि भीड़ से बचने के लिए, आराम करने के लिए या स्टंट दिखने के लिए। तो इसमें जो है ना, एकांत मंच चिंतन कर नई कहानी की सूझ के लिए इन्होंने क्या किया, इस तरह का चुना, ठीक है, स्टंट यानी सेकंड क्लास का टिकट। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, सफ़ेद पोश का अर्थ क्या होता है? तो सफ़ेद पोश का अर्थ जो डियर स्टूडेंट इसका होता है भद्र पुरुष। कैसा होता है? भद्र पुरुष होता है, ठीक है। तो निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देना है। सफ़ेद पोश सज्जन पुरुष ने तौलिए पर कौन सी वस्तु रखी थी? तो ये पता होना चाहिए, सफ़ेद पोश सज्जन पुरुष ने तौलिए पर ताजे खीरे रखे हुए थे। क्या? ताजे खीरे। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, लेखक के अनुसार यहाँ खीरा किस वर्ग का प्रतीक है? तो खीरा जो डियर स्टूडेंट यहाँ जो है ना आम लोगों अर्थात साधारण वर्ग का प्रतीक है, ठीक है, साधारण वर्ग का इसका महत्व है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा इसी में थर्ड है, व्यंग्यवान के रूप में प्रयोग किए जाने वाले मुहावरे का पता लगाइए। तो व्यंग्यवान के रूप में प्रयोग किए जाने वाले मुहावरे अधगल गगरी छलकत जाए, ये थोथा चना बाजे धन, ठीक है। उसके बाद एक यहाँ पे है डियर स्टूडेंट हमारा, अपने शिक्षक या शिक्षिका से सहायता से कुछ और व्यंग्यात्मक रचनाओं का उनके लेखक का नाम पता लगाइए और कार्यकलाप कठिन शब्द छांट कर लिखे गए उसका अर्थ बताइए, ठीक है। तो चलिए इसमें देख लेते हैं एक क्वेश्चन जो है ना, ये देखिए, प्रेमचंद के फटे जूते हरिवंश राय बच्चन है, राग दरबारी श्री लाल शुक्ल है, अंध का हाथी यानी शरद जोशी है, ठीक है। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपको नया नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.